आज हम आपके साथ में शेयर करेंगे चना दाल से मोतीचूर के लड्डू कैसे बना सकते हैं, बिना मेहनत वाली, बिना खर्चा वाली। तो ये देखते हैं इसे बनाना कैसे है। बहुत ही स्वादिष्ट लड्डू बन करके तैयार होते हैं। और रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा और यकीन ना हो तो ट्राई कर लीजिएगा। तो यहाँ पे हम 100 ग्राम चना का दाल लिए हैं और इसे दो से तीन घंटा पहले भिगो दिए हैं। दाल अच्छी तरह से फूल चुके हैं, तब हम इसे मिक्सर के जार में डाल देते हैं और दरदरा पेस्ट बना लेते हैं। तो इस लड्डू को बनाने के लिए हम चना का दाल इस्तेमाल किए हैं। आप चाहे तो मूंग का दाल ले सकते हैं, मटर का दाल ले सकते हैं, कोई भी दाल ले सकते हैं। तब इसमें हम एक से दो चम्मच पानी डाल देंगे और इसका दरदरा पेस्ट बना लेंगे। तो पेस्ट आपको ज़्यादा गीला नहीं रखना है, नहीं तो लड्डू बनाने में आपको टाइम ज़्यादा लगेगा। तो चना दाल का पेस्ट दरदरा तैयार है, देख सकते हैं। इसी तरीक़ा से पेस्ट आपको बना लेना है। तो इसे हम एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लिए हैं। अब इसका हम पकौड़ी बनाएंगे। तो पकौड़ी बनाने के लिए हम यहाँ पे घी का इस्तेमाल किए हैं। आप चाहे तो रिफाइंड ऑयल में भी बना सकते हैं इसे। तो डेढ़ सौ ग्राम घी लिए हैं हम, घी गर्म हो चुके हैं। अब इसमें हम पकौड़ी छोटा बड़ा बिना सेप का या सेप का जैसे भी हो आप फ्राई कर लीजिएगा। इसमें अच्छे तरह से गोल्डन ब्राउन करके गोल्डन ब्राउन करके आपको अलटते पलटते हुए इसे अच्छे से तल लेना है। और गैस का फ्लेम आपको यहाँ पे मीडियम टू लो रखना है, पूरा हाई फ्लेम पे नहीं फ्राई करना है, नहीं तो ऊपर से कलर इसका चेंज हो जाएगा और अंदर से कच्चा रह जाएगा। और कच्चा रहने रह जाने के बाद में इसका लड्डू जो है उतना टेस्टी नहीं बनेगा, कच्चापन का टेस्ट तभी भी आएगा। तो इस बात को आपको ध्यान में रखते हुए मीडियम टू हाई के बीच में गैस का फ्लेम रखना है और इसे तीन से चार मिनट तक आपको फ्राई कर लेना है। तो ये फ्राई हो चुके हैं, देख सकते हैं कलर इसका चेंज हो गया है। तब हम इन्हें निकाल लेते हैं एक प्लेट में और इन्हें ठंडा होने के लिए रख देंगे। इससे पहले हम बेसन का लड्डू का रेसिपी अपलोड किए थे, उसी में ये कमेंट आया था जो बेसन को भूनने में और घी इसमें ज़्यादा इस्तेमाल होता है, इससे कोई आसान तरीका है तो वो बताइए। तो इसीलिए हम चना का दाल से लड्डू का रेसिपी शेयर किए हैं। तो आशा करते हैं ये रेसिपी आप सभी को पसंद आएंगे। तो पकौड़ी जो है वो ठंडा हो चुके हैं, देख सकते हैं। तो इस तरीके से आपको तोड़ लेना है इसे अच्छे तरह से, और बहुत ही क्रिस्पी है तो उसकी वजह से ये बहुत ही जल्दी टूट जा रहे हैं, देख सकते हैं। तो इसी तरह से आपको हाथ से क्रश कर लेना है। तो सभी पकौड़ी को हमने क्रश कर लिया है। अब चलिए इसका भी हम बूंदी जो बनाते हैं उसमें बहुत ही ज़्यादा टाइम लगता है और इस रेसिपी में बहुत कम टाइम लगता है। तो इसे हम फिर से दरदरा पाउडर टाइप का बना लेते हैं। तो देख सकते हैं इस तरीके से आपको इसे पीसना है। देखिए महीन वाली जो सबसे महीन वाली बूंदी आती है सेम उसी तरह का बूंदी लग रहा है, लग ही नहीं रहा है जो इसे हम मिक्सर का जार में तैयार किए हैं पीस कर। तो फिर से हम कढ़ाई को गैस पे रखेंगे। कढ़ाई गर्म हो गया है। अब इसमें हम 100 ग्राम के करीब चीनी डाल देते हैं। मीठा आप अपने स्वाद अनुसार लीजिएगा, कम बेसी आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम जितना चीनी लिए हैं उसका आधा पानी डाल देंगे और चीनी को मेल्ट हो जाने देंगे, पिघल जाने देंगे अच्छे से।
और ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बहुत ही झटपट ये लड्डू बन करके तैयार हो जाते हैं। और बूंदी वाली जो मोतीचूर के लड्डू आते हैं उसे बनाने में बहुत टाइम लगता है, तो अब मेहनत भी ज़्यादा लगता है, तो उसे कोई बनाना नहीं चाहते हैं। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। फ्लेवर के लिए हम यहाँ पे दो ठो इलायची डाल दिए हैं, आप चाहे तो इलायची का पाउडर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तब हम इसमें थोड़ा सा येलो फूड कलर डाल देते हैं, एक पिंच के करीब, और इन्हें हम चाशनी में अच्छे से मिला देते हैं। और चाशनी आपको ज़्यादा गाढ़ा नहीं रखना है, बस एक तार वाली चाशनी बनने लगे। तो चाशनी जो है वो बन करके तैयार हो चुके हैं, देख सकते हैं। इसी तरीका का चाशनी आपको बना लेना है। तब हम जो पकौड़ी का जो पाउडर बना के रखे हैं, बूंदी कह लीजिए, उसे अब हम इसमें ऐड कर देते हैं। गैस का फ्लेम आपको धीमी रखना है यहाँ पे। तो सभी को हम एक ही साथ में डाल देंगे और इन्हें हम अच्छे तरह से मिला देंगे। गैस का फ्लेम आपको पूरा धीमी रखना है यहाँ पे, हाई नहीं करना है, नहीं तो चीनी का जो चाशनी बनाए थे वो जल जाएंगे। तो इन्हें आपको अच्छे तरह से मिला लेना है और जब ये मिल जाएंगे तो देख सकते हैं ये मिल चुके हैं। तब हम इसमें थोड़ा सा काजू बादाम का कतरन डाल देते हैं। आप चाहे तो उसे डालिएगा और नहीं चाहे तो उसे आप स्किप भी कर सकते हैं, उसके बिना भी बनाइएगा, लड्डू बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो इन्हें भी मिला देते हैं और इस मिश्रण को हम तीन से चार मिनट के लिए कवर करके रख देंगे, ताकि जो चीनी का जो चाशनी है उसके साथ में ये अच्छे तरह से सेट हो जाए। तो यहाँ पे हम तीन से चार मिनट के लिए कवर कर दिए थे। अब इसका चलिए हम लड्डू बना लेते हैं और ये थोड़ा सा ठंडा भी हो गया है, तो इसे हम एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेते हैं और लड्डू बना लेते हैं। और ये लड्डू बनाने का तरीका इतना आसान है जो कोई भी बना लेंगे पहली बार में ही बिना फेल के। तो आप लड्डू यहाँ पे छोटा बड़ा अपने हिसाब से बना सकते हैं। हम थोड़ा सा बड़ा ही साइज का बना रहे हैं। तो एक ठो लड्डू बना करके तैयार कर दिए हैं, देख सकते हैं। बहुत ही जल्दी बनने वाला लड्डू की रेसिपी है। और बाहर वाला लड्डू और इस लड्डू को खा करके देखिएगा, यकीन ना हो आपको तो बाहर वाला लड्डू जो बाज़ार से ख़रीद के लाइएगा वो उसे साइड में रख करके आप यही लड्डू को खाना चाहिएगा। इतना टेस्टी लड्डू बन करके तैयार होते हैं। तो सेम तरीका से सभी लड्डू को हम बना करके तैयार कर लेंगे। तो उम्मीद करते हैं ये लड्डू की रेसिपी आप सभी को पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा। चैनल में पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा। आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे और आप लोग वीडियो देख पाएंगे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को। तो एक तो लड्डू हम तोड़ करके भी दिखाते हैं आपको। तो देख सकते हैं बहुत ही स्वादिष्ट लड्डू बन करके तैयार हुआ है। जो भी मेंबर आपके घर में ये लड्डू खाएंगे और बोलिएगा जो इसे हम चना का दाल से बनाए हैं तो कोई यकीन नहीं कर पाएंगे, क्योंकि इतना ये स्वादिष्ट लड्डू बन करके तैयार होते हैं।